कितनी क्यूट हो आपता है दुकान लागा का 35 साल हो गया दोस्तो 85 साल की उमर में ये अम्मा उनकी 65 साल की बेटी के साथ मिलके पिछले 35 साल से हमारे सहर रोरकला में इडली और चौकुली दोसा बेचते आ रहे हैं अम्मा के हाथों बनाए चौकुली पिटा की तारी बहुत सुनी थी इसलिए हमा चले आई सेक्टर 18 जरकन मार्केट में मौजुद अम्मा के इस टॉल पे पर हम जब आके पहुँचे तो हमारी आंखे नम हो गई वजह जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा एंड हां इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजेगा क्योंकि आपकी एक शेयर में इतनी ताकत है कि अम्मा और उनकी बेटी की जिंदीगी में खुसिया भर सकती है अम्मा के चेहरे में बनी ये जुरियां बया करती है कि उन्होंने अपने जिंदीगी में एक बड़ा लंबा सा रस्ता ते किया है लगबक 50 साल पहले अम्मा और उनके हजबंड रोजगार के लिए रोरकला आ जाते हैं फिर यहां के मिट्टी और लोगों से इतना घुल मिल जाते हैं कि हमेशा के लिए यही के होके रह जाते हैं इसी दोरान अपने फैमली को सपोर्ट करने के लिए अम्मा ने ठिक इसी जगा पे इडली बेचना सुरू किया था 35 साल पहले धीरे धीरे लोगों के दिल में अम्मा की इडली और चकुली पिठा ने अलगी जगा बना ली दोस्तों आज समय बदल चुका है लोगों को बड़े बड़े रेस्टरॉन और कैफे के आप्शन मिल गया हैं सिटी में तो कोई भला अम्मा के पास क्यों आएगा हम हैरान थे कि इतने टेस्टी आइटम्स बनाने के बाद भी स्टॉल में उम्मिद के मताबिक लोग नहीं आते जिसे देख हमें खुद निराश हो रही थी सुबह के हाट बज़ते ही मा बेटी स्टॉल चालू कर देते हैं इस उम्मिद के साथ कि आज तो कस्टमर्स की एक भीड आएगी उनके स्टॉल में और उनके हाथों बनाई इडली और चकली पिठा ट्राइ करेगी दादी जी मैं आपको दादी बुला सकते हूं पहली बात कितनी क्यूट हो आपता है आपकी उमर कितनी है असी साल पांच साल मतलब कि 85 मैं अभी खाई न मुझे बहुत अच्छा लगा पुरा मम्मी जैसा टेस्ट आ रहे है आपके स्वाइल बहुत सुंदर है इतनी खुपशुरो तो आप पुरा मुझसे भी ज्यादा खुपशुरो तो दोस्तों आप में से जो भी सेक्टर एटें जारखंड मार्केट के नस्दिक रहते हैं एक बार इनके स्टॉल में आके अम्मा के हाथों बनाए चकली पिठा और इडली जरू ट्राइ करिएगा क्योंकि आपके यहां आने से ही कस्टमर्स के लिए दरस्ती इनकी ठकी हुई आँखों को एक सुकून सा मिल जाएगा क्योंकि आपके यहां आने से लिए जाएगा